हेलो बच्चों, let's see this question and here this question says differentiate between ferrous and non-ferrous minerals with example. Question आपसे बोल रहा है कि ferrous और non-ferrous minerals के बारे में एक्सप्लेन कीजिए। जब भी डिफ्रेंशिएट करने वाले, डिस्टिंग्विश करने वाले क्वेश्चन आएंगे ना, तो कोशिश करा करो ऐसे दो कॉलम बना के करो, आपका आंसर ज़्यादा इफेक्टिव लगता है, ठीक है। अब अगर हम बात करें ferrous और non-ferrous minerals की, तो देखो ferrous minerals वो होते हैं जिनमें iron content पाया जाता है, ठीक है, और मैग्नेटिक होते हैं। Non-ferrous minerals वो जिनमें ना तो कोई भी iron content पाया जाता है और ना ही वो मैग्नेटिक होते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। एक तरफ लिखेंगे ferrous mineral और एक तरफ लिखेंगे non-ferrous mineral. Ferrous minerals की बात करें तो these minerals are magnetic in nature, तो ये अपने नेचर में कैसे होते हैं, मैग्नेटिक होते हैं। वहीं non-ferrous minerals magnetic नहीं होते हैं, these minerals are not magnetic in nature. Ferrous minerals की बात करें तो these minerals weight more, ये ना थोड़े से भारी होते हैं। वहीं non-ferrous mineral की बात करें तो they are light weighted minerals. Okay, they undergo corrosion easily. Corrosion का मतलब होता है कि इनमें ना जंग बहुत आराम से लग जाती है। आपने देखा होगा जब भी बारिश का मौसम होता है, ठीक है, या कोई भी iron की, आपके पास घर में कुछ भी iron का सामान पड़ा हो, उसमें पानी डाल दो, काफ़ी टाइम तक अगर वो गीला रहता है तो उसमें क्या हो जाता है ना, ऊपर एक ब्राउन कलर की लेयर आ जाती है। तो वो क्या होते हैं, वो iron oxide होते हैं। corrosion इसको बोला जाता है, जंग लगना बोलते हैं। तो ferrous minerals में जंग लग सकता है, corrosion का प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है, लेकिन non-ferrous minerals में ऐसा कुछ भी नहीं होता है। They, they have high resistance to the corrosion, right. Example की बात करें तो iron, manganese etcetera are the example of ferrous minerals. तो वही non-ferrous minerals में copper हो गया, silver हो गया, गोल्ड हो गया एटसेट्रा। अब आप बताओ, आपने कभी गोल्ड में देखा है कि जंग लग रही है? कभी नहीं लगती जंग गोल्ड में। क्यों नहीं लगती? क्योंकि ना तो वो मैग्नेटिक है और वो corrosion को रेसिस्ट करता है, राइट। इस वजह से उसमें कभी भी जंग नहीं लगती। तो ये मेजर डिफरेंस होते हैं ferrous और non-ferrous minerals में। I hope you understood it well. Best of luck.